हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director Jaipur Doorbeen hospital, एक बार फिर से आपके सामने हूँ। आज हम बात करेंगे फीमेल्स में पाए जाने वाले नॉर्मल Reproductive System के बारे में, उनके अंगों की संरचना के बारे में। सबके दिमाग में एक हमेशा विचार रहता है कि आखिर ऐसी क्या संरचनाएं, क्या स्ट्रक्चर्स है बॉडी के अंदर जो एक फ़ीमेल को मेल से अलग करती हैं, या फीमेल्स में जो इतना सारा चेंजेस दिखते हैं या बॉडीली और जो उनका प्रजनन क्षमता है या वो बच्चे को जन्म देती हैं, ये सारी चीज़ें किसके थ्रू हो पाती है। तो आज हम इन्हीं सवालों का जवाब इस वीडियो में पाएंगे। आप इधर एक पिक्चर देख रहे हैं, this is the female reproductive system. इस Female Reproductive System में मेनली ये तीन चार चीज़ें आती है, जिसमें अगर हम बात करें तो यहाँ वेजाइना है, ये सर्विक्स है, ये यूट्रस है, ये ट्यूब्स हैं और ये ओवरीज है। ये सारा सिस्टम मिला के एक Female Reproductive System बनाता है। इसके बाद अगर अपन एक एक ऑर्गन के फंक्शन के बारे में समझते हैं कि वजाइना का क्या काम है, सर्विक्स का क्या काम है, तो वजाइना जिसको हम नॉर्मल भाषा में बच्चेदानी का रास्ता बोलते हैं, जो कि बाहर की तरफ खुलता है, योनि मार्ग बोलते हैं, योनि मार्ग और योनि द्वार जिसको बोलते हैं, इंट्रॉइटस पे ये ओपन होता है। लेकिन आपने कई बार सुना होगा कि बच्चेदानी का रास्ता नहीं बना या बच्चेदानी का रास्ता बंद है या उसे महीना नहीं आ पा रहा है, तो ये एक तरह की एक जन्मजात बीमारी होती है जिसे कि हम मुलेरियन एबनॉर्मलिटीज़ के नाम से जानते हैं। इसका हम एक अगले वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे कि ये क्या बीमारी है, इसका क्या इलाज है। अभी आप ये समझ सकते हैं कि वजाइना नॉर्मली हस्बैंड वाइफ के मिलने का एक रास्ता होता है और यहीं से बच्चे लगने की शुरुआत होती है। अगर हम इसके आगे बात करते हैं, this is cervix. Cervix बच्चेदानी का जो यूट्रस जिसको बोलते हैं, यूट्रस की ओपनिंग है, उसका बच्चेदानी का मुंह बोलते हैं और ये वजाइना के अंदर खुलता है। और इस वजाइन इस सर्विक्स के अंदर यहाँ पे काफ़ी सारी ग्लैंड्स होती हैं जिसको सर्वाइकल ग्लैंड बोलते हैं। और इन सर्वाइकल ग्लैंड्स के सिक्रीशंस जिसको बोलते हैं ना, उनका जो स्त्राव होता है या इनसे जो पानी निकलता है वो ही नीचे बच्चेदानी के अंदर रास्ते में नीचे आता है, जिसको वजाइना में आता है। और ये वजाइना का लुब्रिकेशन का काम करता है। इस लुब्रिकेशन से जो हस्बैंड वाइफ के मिलने का जो प्रोसेस है उसको इजीनेस होता है, ताकि उसमें रफनेस नहीं आए, स्मूथनेस रहे और कोई प्रॉब्लम ना क्रिएट हो। लेकिन कई बार वेजाइना में इन्फेक्शन हो जाता है, जिसमें कई बार आपने बोला होगा, सुना होगा कि सफ़ेद पानी आने लग गया, जिसे ल्यूकोरिया या श्वेत प्रदर की बीमारी बोलते हैं।
आप ये समझेंगे इसके बारे में, कई बार इन्फेक्शन होने की वजह से दही जैसा पानी, पीला पानी आना या बदबूदार पानी आना शुरू हो जाता है, वो एक तरह का इन्फेक्शन है। उसके लिए आपको हमेशा अपने गायनेकोलॉजिस्ट से ट्रीटमेंट लेना चाहिए। बट एक नॉर्मल अगर पानी आता है जिसमें कि बदबू नहीं है, खुजली नहीं है, जलन नहीं है और कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो एक नॉर्मल डिस्चार्ज है कि जो इन सर्वाइकल ग्लैंड से निकलने वाला स्त्राव है, इनका सिक्रेशंस है कि जो वजाइना के लुब्रिकेशन के लिए जिम्मेदार हैं, उसके लिए आपको चिंता नहीं करनी चाहिए। और ये महीने के बीच के दिनों में बढ़ जाता है, यानी कि 10 से 15 दिन के आसपास के दिनों में आप नोटिस करेंगे तो आपके गीलापन थोड़ा ज़्यादा रहता है, क्योंकि ये बच्चे लगने की प्रक्रिया को फैसिलिटेट करता है, इजी बनाता है, स्मूथ बनाता है। तो मैं समझूंगी आप इसके बारे में आगे चिंता नहीं करेंगे। इसके आगे हम जानेंगे कि ये जो बच्चेदानी के मुंह पे भी कई प्रकार की बीमारियां हो सकती है। अगर आप ये समझेंगे, कई बार ये आपके गायनिकोलॉजिस्ट ने बताया होगा कि आपके घाव बन गए हैं, तो ये जो यहाँ की जो लेयर है ये छिल जाती है और उसके छिलने के कारण सर्विसाइटिस बोलते हैं और इससे खून जाने लग जाता है, नसें खुल जाती है, जिसकी वजह से पेन होने लगता है और ये डिस्चार्ज के साथ मिलके ब्लड मिक्स्ड डिस्चार्ज आने लगता है। और इसके मुंह पे कई बार बच्चेदानी का कैंसर भी हो जाता है, सर्वाइकल कैंसर के नाम से इसे जानते हैं। और आपको जानकर आश्चर्य होगा कि इंडिया सर्वाइकल कैंसर में टॉप करता है। और इसका बहुत ही सीधा इलाज है, बहुत अच्छी सी छोटी सी जांच है, पैप स्मीयर के नाम से होती है, साल में एक बार आप ज़रूर करवाइए। एक बार आपका नेगेटिव आता है तो आप तीन साल में एक बार रिपीट करा सकती है, लेकिन पैप स्मीयर ज़रूर करवानी चाहिए ताकि बहुत ही अर्ली शुरुआत में, अर्ली स्टेज में सर्वाइकल कैंसर का पता लगाया जा सके। और इसके यहाँ पे अगर मुंह पे, बच्चेदानी के मुंह पे घाव बन गए या सर्विसाइटिस है या जिसकी वजह से आपको दर्द हो रहा है, तो इनका भी एक बहुत सीधा सा इलाज होता है जिसको लार्ज लूप एक्सीजन बोलते हैं या कोल्ड कॉटराइजेशन बोलते हैं। तो काफ़ी तरह के इलाज हैं जो आराम से इलाज हो जाता है। आप अपने डॉक्टर से संपर्क करेंगे तो आपको आपकी बीमारी का पता चलेगा और उसका इलाज भी पता चलेगा। और ये जब भी गायनेकोलॉजिस्ट के पास आप चेकअप के लिए जाते हैं तो वो जब आपका नीचे से एग्जामिनेशन करते हैं तो उसमें देखने से पता चल जाता है कि बच्चेदानी के मुंह पे घाव है, नहीं है या क्या बीमारी है। तो बहुत ही इजी प्रोसीजर है, फिर भी कभी भी आपको लगे तो आपको तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। इसके आगे ये है बच्चेदानी यानी कि uterus. This is the whole uterus जिसमें कि बच्चा लगता है। ये बच्चेदानी की कैविटी है, यूट्राइन कैविटी है, यहाँ पे बच्चा पलता है, बच्चा बड़ा होता है और जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है तो उसका साइज बढ़ता जाता है। और आप देखेंगे ये अंदर वाली जो लेयर है इसको बोलते हैं एंडोमेट्रियम। और ये एंडोमेट्रियम जब शरीर में हार्मोन ईस्ट्रोजन नाम का हार्मोन जब बनता है तो ये लेयर मोटी होती जाती है और जब इसके अंदर प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल और बढ़ता है तो प्रोजेस्ट्रॉन से इसकी ग्रोथ और होती है और जब प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल नीचे आएगा तो ये लेयर शेड ऑफ होके नीचे आ जाती है, यानी गिर जाती है, ढह जाती है। और इस लेयर के ढहने से महीने के अंत में महीना आता है, क्योंकि जब ये लेयर शेड ऑफ होती है तो थोड़ी सी ब्लड वेसल्स खुलती हैं, थोड़ी ब्लीडिंग होती है, ब्लीडिंग के साथ में ये एंडोमेट्रियल टिश्यू भी बाहर आता है।
और ये लेयर जो होती है बच्चा लगने की तैयारी के लिए मोटी होती है। जब बच्चा रुकता है यानी कि जब इम्प्लांटेशन होता है या बच्चा जब लगता है तो इसी लेयर के अंदर बच्चा लगता है। लेकिन जब बच्चा नहीं लगता यानी प्रेगनेंसी नहीं होती है तो ये लेयर शेड ऑफ हो जाती है और जिसको कि हम बोलते हैं कि महीना आ गया है, बच्चा नहीं लगा। और जब इसमें बच्चा लग जाता है तो महीना नहीं आता, क्योंकि ये लेयर अब बच्चे को प्रोटेक्ट कर रही है, बच्चे को ग्रोथ के लिए जगह दे रही है, इसलिए प्रेगनेंसी होने के बाद महीना नहीं आता है। इसके आगे हम देखते हैं this is the both side, ये फैलोपियन ट्यूब्स हैं जिनको कि हम बोलते हैं कि नलियाँ बोलते हैं या अंड अंड नली बोलते हैं, फैलोपियन ट्यूब बोलते हैं। ये फैलोपियन ट्यूब अंडेदानी के पास जुड़ी हुई होती है। और ये जो ट्यूब है आप इसके देखेंगे ना, इसके ये फिंगर जैसे ऐसे लंबे लंबे प्रोसेस होते हैं। ये क्या काम करते हैं कि इस तरीके से अंडे को पकड़ने का काम करते हैं। अंडेदानी से अंडा बनता है, फूट के बाहर निकलता है और ये उसको यूं पकड़ के ले आती है। आप इस पिक्चर में अगर आप देखेंगे तो ये पूरा अंडे को पकड़कर आगे ट्रांसपोर्ट करती है। तो आप देखेंगे यहाँ पहुंच गया है अंडा, यहाँ निकला था लेकिन यहाँ पहुंच गया है। तो ये ट्यूब क्या करती है कि सिकुड़ती और फैलती है। सिकुड़ने फैलने से अंडा चलता है और ये चलता चलता यहाँ तक बच्चेदानी के अंदर पहुंच जाता है। लेकिन कई बार इस ट्यूब के अंदर कोई ब्लॉकेज हो सकता है या कोई रुकावट हो सकती है जिसकी वजह से ये अंडा यहाँ तक नहीं पहुँच पाता है और बच्चा यहीं लग जाता है और यहीं बड़ा होने लग जाता है। तो आपने सुना होगा कि बच्चा ट्यूब में लग गया है। और आप ये देखेंगे जब हस्बैंड वाइफ मिलते हैं तो जो सीमन है या स्पर्म्स है, तो जब स्पर्म यहाँ पहुँच जाता है तो स्पर्म एग को फर्टिलाइज करता है और एम्ब्रायो यहाँ बनता है। एम्ब्रायो मीनिंग बच्चा यहाँ बन जाता है ट्यूब के अंदर, बच्चा ट्यूब के अंदर यहाँ बनता है और उसके बाद यहाँ से ट्रांसपोर्ट होकर यहाँ पहुँचता है जहाँ की ये इसका इम्प्लांटेशन होता है, यानी कि बच्चा का बीज रोपण आप इसे समझ सकते हैं कि बच्चा यहाँ आके इम्प्लांट हो जाता है। लेकिन किसी किसी कारणों से किसी कंडीशन में बच्चा यहाँ पे लग जाता है और यहीं बड़ा होने लगता है और यहाँ बड़ा होने के कारण बच्चा ट्यूब में लग जाता है, जिसको एक्टॉपिक प्रेगनेंसी के नाम से जानते हैं। और एक्टॉपिक प्रेगनेंसी एक इमरजेंसी सिचुएशन है जिसका अगर शुरुआती अवस्था में पता लग जाता है तो उसका इंजेक्शन से ट्रीटमेंट हो जाता है या गोली दवाई से भी ट्रीटमेंट हो सकता है, बट वो डॉक्टर की देखरेख के बिना नहीं हो सकता। लेकिन अगर आप देखेंगे कि अगर ये ट्यूब फट गई तो बहुत ज़्यादा सीवियर ब्लीडिंग पेट के अंदर हो जाती है और बच्चे की माँ की जान को बहुत ज़्यादा खतरा बन सकता है। तो आपको तुरंत अस्पताल ले जाना होता है, तुरंत उसका जो भी एक ऑपरेशन होता है इसमें ट्यूब का वो करवाना पड़ता है। अब आप देखेंगे कि नेक्स्ट स्ट्रक्चर है ओवरी। ओवरी जो है ये दोनों तरफ होती है, इसको अंडाशय के नाम से भी जानते हैं, राइट और लेफ्ट दोनों तरफ होती है। और इस ओवरी का काम ये होता है कि ये हार्मोन बनाती है, ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन, जो फीमेल के शरीर में बनने वाले दो मेन हार्मोन हैं, ईस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन, जो कि उसकी फीमेल की बॉडी स्ट्रक्चर के लिए रिस्पॉन्सिबल है, अंडा बनने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, बच्चा लगने के लिए, बच्चे की ग्रोथ के लिए, आगे सारी चीज़ों के लिए <clears throat> ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन ही रिस्पॉन्सिबल है। जैसे जैसे मीनोपॉज होता है, यानी कि जब महीना बंद हो जाता है आना, मीनोपॉज की तरफ बढ़ती है लेडी फोर्टी फिफ्टी ईयर्स पे, तो धीरे धीरे इनका हार्मोन का लेवल डाउन होता है। इसी वजह से यूट्रस के जो अंदर का लेयर का जो ग्रोथ है वो नहीं होता है और हार्मोन कम होने के कारण ही महीना आना बंद होता है, जिसको बोलते हैं मीनोपॉज। मीनो मतलब महीना और पॉज मीनिंग रुकना, मीनोपॉज महीना आना बंद हो जाना। और एवरेज उम्र जो इंडिया में है वो पचास इक्यावन साल है। पचास इक्यावन साल से अगर पहले किसी का महीना रुक जाता है, यानी फोर्टी ईयर पे, तो उसको बोलते हैं pre menopause, pre mature menopause, यानी कि जल्दी रुक गया। उसके अपने साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो अगर आपके साथ ऐसी कोई प्रॉब्लम है कि आपका महीना जल्दी आना रुक गया है या ज़्यादा आ रहा है या कोई भी तकलीफ़ है, तो अपने डॉक्टर से एक बार आप राय ज़रूर करें, सलाह ज़रूर करें, ताकि आपको इसके भी इलाज दिया जा सके। कई बार इस ओवरीज़ के अंदर बहुत सारे अंडे बन जाते हैं, अंडे बनते खूब सारे हैं लेकिन ये फूटते नहीं हैं और यहाँ पे इसके लेयर के नीचे यहाँ पे आके जमा हो जाते हैं। आप देखेंगे इस तरीके से यहाँ पे कितने सारे अंडे जमा हो गए हैं। इसको हम पॉलीसिस्टिक ओवरी बोलते हैं। पॉलीसिस्टिक ओवरी जनरली यंगस्टर्स में होती है, जैसे कि आप देखेंगे टीनेजर गर्ल्स में पंद्रह साल से बीस साल या पच्चीस साल तक की गर्ल्स के अंदर ज़्यादा देखी जाती है। ये बीमारी डायबिटीज और हाइपरटेंशन के साथ एसोसिएटेड हो सकती है। साथ में थोड़ा सा शरीर का वज़न बढ़ जाता है, ओबेसिटी इसके साथ एसोसिएटेड होती है। इस बीमारी के अंदर अंडा बनता तो है लेकिन फूटता नहीं है, इसलिए ईस्ट्रोजन से जो प्रोजेस्ट्रॉन पे चेंज आना चाहिए था वो नहीं आ पाता है और इस कारण से महीना टाइम पे नहीं आता है। तो इन लड़कियों को आपने देख सुना होगा दो दो महीने चढ़ के आ रहे हैं या तीन तीन महीने चढ़ के आ रहे हैं, तो इस तरीके से इनका पीरियड्स डिलेड आता है और बिना दवाइयों के कई बार महीना नहीं आ पाता। तो डॉक्टर की सलाह से आप इसका भी ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। तब आपने आज समझ लिया कि नॉर्मल महिलाओं को क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है। ये हमारा जनरल नॉर्मल Reproductive System है और आप इसमें अगर देखते हैं तो आगे पेशाब की थैली है, ये बच्चेदानी है और इसके आगे ये पेशाब की थैली है, इसको ब्लैडर बोलते हैं। इसके पीछे की तरफ ये रेक्टम है, जो आंत का पीछे का हिस्सा है, मलाशय जिसको बोलते हैं। ये पोटी का एनल ओपनिंग है, ये वजाइना की ओपनिंग है और एक ये यूरिथ्रा की यानी कि पेशाब की नली की ओपनिंग है। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें अपने सेट होती हैं अपने पेल्विस के अंदर। और अगर बच्चेदानी की कोई बीमारी है तो कई बार वो यूट्रस तक या बावल तक भी पीछे यानी कि आंतों में भी फैल जाती है। तो हर बीमारी का टाइमली इलाज होना बहुत ज़रूरी है और इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि क्या-क्या स्ट्रक्चर्स अंदर हैं और ये कैसे एक दूसरे से रिलेटेड है। मैं समझती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए लाभदायक रहा होगा, आपकी जानकारी इससे बढ़ी होगी। आगे के वीडियोस में हम फीमेल्स के लिए और भी जो बीमारियां हैं लाइक एंडोमेट्रियोसिस है, फाइब्रॉइड्स हैं, पीसीओडी हैं, मुलेरियन एबनॉर्मलिटीज़ हैं। तो इनके बारे में हम बात करेंगे कि इनके क्या लक्षण हैं, क्या इनके ट्रीटमेंट हो सकता है, क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ है, क्या नई नई चीज़ें आ गई है मेडिकल में। तो आप हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए जयपुर दूरबीन का जो Youtube channel है इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और इस bell icon को ज़रूर दबाइए ताकि आगे के वीडियोस का आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। आपसे मैं फिर मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।